ओम नमः शिवाय। जय श्री रामचंद्र। आज मैं आपको बताऊंगा एक योग साधक, एक ध्यानी, एक स्वर साधक को भी कैसे स्ट्रेस हो जाता है, उसके लक्षण बताऊंगा और उसके उपाय बताऊंगा। यदि आप साधना में उतरना चाहते हैं, यदि आप साधक हैं, यदि आप मेरी कुछ बातों से अपने आप के साथ संबंध बिठा पा रहे हैं, कोरिलेट कर पा रहे हैं, तो यह आज का लेक्चर आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। सुनने में थोड़ा अजीब लगता है कि हम तो <clears throat> योगाभ्यास शुरू किए थे इसीलिए कि स्ट्रेस ना हो, लेकिन आज तो ऐसा सुनने को मिला कि योगाभ्यासी के स्ट्रेस भी हो जाता है। और ऐसा नहीं कि जो बिगनर होगा उसी को ही हो जाता है। जिन लोगों को थोड़ा बहुत अनुभव है, जिन लोगों ने थोड़ी ऊंचाई प्राप्त कर ली है, उन लोगों को भी हो जाता है। यह सत्य है। और आपको मैं थोड़ा जब एक्सप्लेन करूंगा तो आप मेरी बात को समझने में सक्षम हो पाएंगे। जैसे मेरा आज ध्यान लगा, मैंने आपको कुछ दिन पहले त्रिनेत्र ध्यान बताया था, अनेक लोगों ने अभ्यास किया, अनेक लोगों का ध्यान लगा, साधना हुई, आनंद मिला, मन शांत हुआ। अब वो ऊंचाई दोबारा प्राप्त करनी है, लेकिन आप ध्यान रखना, जब आपने पहली बार ध्यान लगाया तब आपका पात्र खाली था, बिना किसी उपेक्षा के। तो अब अपेक्षा आ गई है कि वैसा ध्यान लगाना है जैसा पहले लगा था। अब कम से कम उससे ऊपर ना पहुंचे तो उतना तो पहुंचना ही है, उस स्तर तक पहुंचना ही है जहां तक पहले पहुंचे थे। ऐसा एक भाव मन में आएगा, ऐसी एक्सपेक्टेशन मन में आ जाएगी, थोड़ा सा डेस्परेट होने लगेगा मन। तो लेकिन जैसे ही मन डेस्परेट होगा, जैसे ही उसकी इच्छा होगी, जैसे ही उसकी चाह होगी उस ऊंचाई को, उस आनंद के स्तर को दोबारा प्राप्त करने की, वो धूमिल हो जाएगा, वो खो जाएगा। फिर दोबारा वहां पर नहीं पहुंच पाएंगे आप उस भाव से, उस मनोदशा से।
पहली बात तो मन से ही नहीं पहुँच पाएँगे, लेकिन मन में एक भाव आ जाएगा जब, तब तो सोने पे सुहागा हो जाएगा, नहले पे दहला हो जाएगा। तब आप क्या करेंगे? ना चाहते हुए भी सब प्रयास करेंगे, क्योंकि एक बार स्वाद चख लिया ना, एक बार हलवा खा लिया तो दोबारा हलवा खाने की इच्छा होगी। कभी जलेबी खाई ही नहीं थी तो पता ही नहीं था जलेबी होती क्या है, लेकिन एक बार स्वाद चख लिया तो दोबारा स्वाद चखने की इच्छा होती है। अब दोबारा खाएँगे तो पहली वाली से कंपेयर की जाएगी कि अच्छी है या बुरी है। ऐसे ही जब भी आप जलेबी खाते हैं, जब भी आप रसगुल्ला खाते हैं तो पहले वाले से कंपेयर होता है ना कि हाँ ये अच्छा है या बुरा है। किस आधार पे आपने बोला ये अच्छा है या बुरा है? क्योंकि पहले आपको अनुभव है। तो जैसे ही साधना में आप उतरने के लिए तैयार होंगे और आपको आशा तो है उसी ऊंचाई को प्राप्त करना है, थोड़ा सा भी उन्नीस बीस नहीं होना। लेकिन जब एक साधना के बाद, दूसरे प्रयास के बाद, तीसरे प्रयास के बाद आप वहाँ पहुँचने में सक्षम नहीं होंगे, तब आप महसूस करेंगे आपका मन विचलित होता जा रहा है, अब आप स्ट्रेस होते जा रहे हैं। चले थे शांति की खोज में, अशांति की ओर बढ़ने लगे, बढ़ने ही नहीं लगे, बोझ सर पर ढोने लगे उस अशांति का जिससे बचना चाहते थे। जैसे एक गुरु ने शिष्य को बोला, सुबह तीन बजे उठ के ध्यान लगाना है, ठंडे पानी से नहाना है, सर्दी हो या गर्मी। गुरु भी पहुँचे हुए थे, गुरु का अपना अनुभव था। लेकिन एक बात याद रखना, जो बातें मुझ पर लागू होती हैं आप सब पर लागू नहीं होती। हो सकता है आपका शरीर, आपका मन अलग हो। हो सकता है आप सुबह छः बजे ध्यान लगाएँ, मेरा ध्यान तीन बजे सुबह लगा, तो इसका मतलब ये नहीं कि वही समय उपयुक्त है सबके लिए। तो शिष्य ने भी यही किया, गुरु की बात को मानकर जानकर तीन बजे उठा, आधी नींद में, आधा सोता हुआ, आधा जागृत। ठंडे पानी से डर लगता है लेकिन ठंडे पानी से स्नान किया, ध्यान में बैठ गया। लेकिन अब गुरु ने बोल दिया था सुबह उठ जाना है तो फिर दोपहर को सोना नहीं है, ब्रह्मचर्य नष्ट हो जाएगा उससे, तो ध्यान ही भ्रष्ट हो जाएगा उससे। तो अब जो व्यक्ति सुबह तीन बजे उठेगा और पूरा दिन कुछ ना कुछ करेगा ही काम धाम, और दोपहर को भी नहीं सोएगा, दिन में भी नहीं सोएगा, फिर शाम आते आते आलस्य छा जाएगा। एक दिन, दो दिन, तीन महीने में शरीर और मन रोग से ग्रसित हो जाएँगे।
क्योंकि वो तो गुरु ने अपना अनुभव बताया था, लेकिन यह बात ज़रूरी नहीं कि वही बात आप पर भी लागू हो। ध्यान लगाइए, जब आपका समय उपयुक्त हो तब लगाइए, इसके लिए आपको खोजना पड़ेगा। 24 घंटे के 48 हिस्से कर लें, हर आधे घंटे में ध्यान लगाएँ, खोज कर पता लगाएँ कौन सा समय आपके लिए उपयुक्त है। कोई बहुत बड़ी बात नहीं, 48 घंटे मतलब ज़्यादा से ज़्यादा दो महीने का समय लगेगा और आप अपने राइट, बिल्कुल राइट समय पे क्लिक कर लेंगे। और भी कठिन हो तो और 15 मिनट में भाग दीजिए, चार महीने। पूरे जीवन में मात्र चार महीने का समय लगेगा पता लगाने के लिए कि कौन सा सही समय आपका है। बहुत महँगा सौदा नहीं है मेरी दृष्टि में। आप कर पाएँगे इसको, कर सकते हैं आप इसे। अगर थोड़ी सी भी साधना की तलब है तो आप इसे कर पाएँगे। तो इस प्रकार से योगी को, एक ध्यानी को स्ट्रेस हो जाता है और स्ट्रेस ही नहीं, अनेक प्रकार के रोग हो जाते हैं। कभी किसी ने कहीं सुन के, किसी से सुन के, गुरु मुख से नहीं, कहीं से सुन के किसी मंत्र का जाप शुरू कर दिया और मंत्र का जाप बिल्कुल ठीक किया, लेकिन इतने गहन रूप से कर दिया, इतना गहरा कर दिया कि अब उस मंत्र से पीछा छुड़ाना ही बहुत कठिन है। ध्यान रखिए, मंत्र तो साधन है उस साधन तक पहुँचने का। आपने उस मंत्र को ही सब कुछ समझ लिया, तब बात बनेगी नहीं। आप साधना के मूल तत्व, साधना के आधारभूत तत्व को ही छोड़ दिए, वो है शांत होना, विश्राम को प्राप्त करना। सबसे पहले तो आप शांत हो जाएँ। पहले जो किया था वो बीज रूप में हमेशा आपके साथ रहेगा, उसका लाभ आपको हमेशा मिलेगा। लेकिन ऐसी उम्मीद ना रखें कभी भी, ऐसी आशा कभी ना रखें कि जैसे पहले किया था आज उससे ऊपर जाना है। हम मशीन नहीं, हम रोबोट नहीं हैं। हर बार हमारे शरीर और मन की परफॉर्मेंस एक जैसी नहीं हो सकती, ना खाने पीने, खाने, दौड़ने भागने में, ना ही साधना में। हो सकता है दिन दुनिया के क्रियाकलापों से मन कभी व्यतीत हो, मन कभी प्रसन्न ना हो, मन में कभी कोई दुविधा हो, मन में कोई भाव हो, खुशी का, दुख का, उन भावों से प्रभावित होकर मन आपका जकड़ लेगा उस शक्ति को जो कि ध्यान में लगनी चाहिए थी, उसको दूषित कर देगा। तो हर बार पहला नियम ये पालन करें कि आप मन को शांत कर लें। मन को कैसे शांत कर लें?
मन कैसे शांत हो जाएगा? इसका उत्तर तो भगवान महावीर और भगवान बुद्ध के जीवन से मिलेगा हमें। मिल रहा है पिछले ढाई हजार सालों से। बुद्ध ने घर को छोड़ दिया, राजा के पुत्र थे, घर को छोड़ दिया। महावीर ने घर को छोड़ दिया, राजा के पुत्र थे और गायब हो गए, लुप्त हो गए जंगलों में छः और बारह सालों के लिए। क्या कर रहे थे वो कोई ग्रंथ नहीं बताता। किसी ग्रंथ में इस बात का विवरण नहीं है कि इतने वर्षों तक, छः वर्षों तक बुद्ध क्या कर रहे थे जंगल में। वो निश्चित रूप से ही शांत होने का प्रयास कर रहे थे। और जब आप अपने शरीर को किसी भी क्रिया से बिल्कुल थका देंगे, योगाभ्यास करें, दौड़ लगाएं, प्राणायाम करें, शरीर बिल्कुल उस ऊंचाई पर पहुंच जाए जहां टूटने को हो, बिल्कुल शांत हो जाएगा मन। उसी क्षण में एक नया दरवाज़ा खुलेगा जो कि मन की शांति की ओर होगा। जैसे ही आप शरीर को निढाल छोड़ देंगे, शक्तिहीन बना देंगे, वैसे ही एक नया दरवाज़ा खुलेगा जो कि मन की शांति की ओर बढ़ता होगा। और उस मन की शांति के दरवाजे में प्रवेश करते समय जब आप त्रिनेत्र ध्यान का अभ्यास करेंगे, तीसरा नेत्र खुल जाएगा, तीसरे नेत्र की शक्ति के बराबर आपको ज्ञान होने लगेगा। तब आप इस बात का अनुभव करेंगे कि योगी को स्ट्रेस होता है और वो दूर भी होता है। योगी को स्ट्रेस होता है और वो कैसे मनोदशा के बदलने से ही दूर हो सकता है। आशा करता हूँ आप मेरी बात से सहमत होंगे और अपने आप को साधना में तत्पर करेंगे। जय श्री राम, ओम नमः शिवाय।